सही माप से, सही अंदाज से चलिए बनाते हैं ढाबा स्टाइल, रेस्टोरेंट स्टाइल चावल और मूंग दाल की खिचड़ी, वो भी कुकर में बहुत ही सरल तरीका से। बहुत लोगों का क्वेश्चन होता है, ये दिक्कत होती है कि कुकर में खिचड़ी अच्छी नहीं बनती है, गल जाती है। हेलो नमस्ते, स्वागत है आपके मेरे channel cooking with soni's kitchen में। आज हम लोग बनाएंगे ढाबा स्टाइल, रेस्टोरेंट स्टाइल, सही माप के साथ दाल खिचड़ी बहुत ही आसान तरीकों से, बहुत ही ज्यादा लजीज और टेस्टी बनता है। तो ये रेसिपी को देखने के लिए लास्ट तक मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए और मेरे चैनल को लाइक शेयर फॉलो करके कमेंट जरूर कीजिएगा कि आपको कैसा लगा। सब्सक्राइब करना ना भूले। तो चलिए बनाते हैं। इसके लिए हमने हाफ कप चावल ले लिया, इसे अरवा चावल बोलते हैं। छोटे वाले चावल के जो खिचड़ी होते हैं बहुत ही अच्छा बनता है। हाफ कप चावल के साथ हाफ कप हमने मूंग दाल ले लिया है। दाल और चावल की सेम क्वांटिटी रखेंगे तो खिचड़ी जो है बहुत ही अच्छा बनता है। आप चाहे तो दाल की क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं या कम भी कर सकते हैं, लेकिन मैं सेम मेजरमेंट में लेती हूँ। इसे जो खिचड़ी है बहुत ही अच्छा बनता है। तो चलिए इसे सबसे पहले हमने चार से पांच पानी अच्छे तरीके से धो लिया है। अब कुछ हमने सब्जियां ले लिया है। एक टेबल स्पून जिंजर गार्लिक है, तीन हरी मिर्च है, इसे हमने चीरा लगा लिया है। एक मीडियम साइज का प्याज स्लाइस कट के लिए, हाफ कप कैरेट है, हाफ एक कप गोभी है, एक पोटैटो है बड़े बड़े टुकड़े में काट लिया, हाफ कप हमने बीन्स लिया, हाफ कप मटर और एक कप हमने टमाटर ले लिया, इसे छोटे छोटे टुकड़े में काट लिया है। तो चलिए अब हम कुकर की तरफ चलते हैं। कुकर को बैठा दिया गर्म होने के लिए। कुकर जब गर्म हो जाए तो तीन टेबल स्पून सरसों का तेल डालेंगे, एक टेबल स्पून छोटा टेबल स्पून जीरा, एक तेजपत्ता और दो पिंच हींग डाल लेंगे। हींग जो है हम लोग की डाइजेशन के लिए अच्छा होता है, इसका फ्लेवर भी अच्छा आता है। आप चाहे तो अदरक और लहसुन को पेस्ट भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं कट करके डाल रही हूँ। इससे जो है टेस्ट और फ्लेवर बहुत अच्छा आता है खिचड़ी में। जब ये हल्का सा रोस्ट हो जाए तो हमने जो प्याज को स्लाइस में कट के रखा था इसे भी डाल लेंगे। इसे चलाते हुए भून लेंगे, ज्यादा लाल नहीं करना है, हल्का भुनने देना है। साथ ही में हरी मिर्च को भी डाल लेंगे हम लोग। तो ये देखिए दोस्तों, प्याज हम लोग का भुन चुका है। तो अब सबसे पहले इसमें गाजर और आलू को डाल लेंगे। इसे सीजने में थोड़ा सा समय लगता है, तो इसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छी तरीके से भून लेते हैं मीडियम फ्लेम पे। ये देखिए दोस्तों, हमने इसे भून लिया है। दो से तीन मिनट जब ये भून जाए अच्छी तरीके से, तब हम लोग इसमें हरा मटर, गोभी, बीन्स, जो भी सारे वेजिटेबल्स हैं हम लोग डाल लेंगे इसमें। आप चाहे तो और भी वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं, शिमला मिर्च वगैरह भी, लेकिन मैं इतने ही में ही बनाती हूँ। इसका जो टेस्ट है, फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है। इसे भी तीन से चार मिनट के लिए अच्छी तरीके से भून लेंगे। ये देखिए दोस्तों, हम लोग का भून चुका है। अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे। एक छोटा टेबल स्पून हमने हल्दी मिर्ची पाउडर डाला है, हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर डाल लिया है, एक छोटा टेबल स्पून धनिया पाउडर डाल लिया है। एक जो हमने टमाटर कट करके रखा था एक कप, उसे भी डाल लिया है। सभी चीजों को डाल के अच्छे तरीके से इसे मिला लेंगे तीन से चार मिनट के लिए, लगभग पांच मिनट के लिए इसे हम मसाला जो है अच्छे तरीके से भून लेंगे। मसाला जब भून जाए, टमाटर हम लोग के अच्छे से सॉफ्ट हो जाए, तब हमने दाल और चावल को जो धो के साइड में रखा था इसे भी डाल लेंगे। इसे भी दोस्तों हम लोग तीन मिनट के लिए भून लेंगे ये चलाते हुए। दोस्तों ऐसे चाहे तो आप डायरेक्टली भी पानी डाल सकते हैं, साथ में नमक भी डालेंगे। लेकिन अगर आप चावल को मसालों के साथ भून लेते हैं दो से तीन मिनट के लिए तो इससे जो खिचड़ी का जो टेस्ट है, फ्लेवर है, और भी ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है और खिचड़ी हम लोग की खिली खिली सी बनती है। तो चलिए चावल हम लोग के भून चुके हैं। अब हम लोग पानी डाल लेंगे। खिचड़ी में एक कप हम लोग का मूंग दाल और चावल मिला के तो हम चार कप पानी डालेंगे। इसका तिगुना पानी डालेंगे हम लोग इसमें। देखिए हमने पानी डाल लिया है। साथ में इसमें लास्ट में हम लोग डालेंगे एक छोटा टेबल स्पून घी। इसे डालना नहीं भूलिएगा दोस्तों, इसको स्किप मत कीजिएगा। इससे जो खिचड़ी का जो फ्लेवर है ना, बहुत ही ज्यादा अच्छा आता है। अच्छा, लास्ट में डालेंगे एक चौथाई हम लोग गरम मसाला। सभी चीजों को डाल के अच्छे तरीके से मिला लेंगे। कुकर का ढक्कन हम लोग इसमें लगा लेते हैं। कुकर का लीड लगाने के बाद इसे मीडियम फ्लेम पे दो सीटी आने तक पकाएँगे। दो सीटी पूरी नहीं, एक सीटी और एक सीटी जो भर जाएगी उतना ही हम इसको पका लेंगे। ऐसे ठंडा होने देंगे। जब कुकर का जो सीटी है ठंडा, विसल ठंडा हो जाए तो ये देखिए कुकर हमने खोल दिया है। कितना अच्छी तरीके से हम लोग देख सकते हैं खिचड़ी बन के तैयार हो चुका है। खिली खिली सी चावल है, सब्जी भी अच्छी तरीके से हम लोग का पूरा गला हुआ नहीं है, सब्जी सीज चुकी है। इस स्टेज पे दोस्तों एक कप गर्म पानी और डालूँगी। आप चाहे तो अगर अभी खाना है आपको तो गरम गरम अब इसे खा लीजिए। ठंडा होने के बाद नहीं तो ये ठीक हो जाता है, तो एक कप गर्म पानी मिलाएँगे जिससे कि ये ठंडा होने के बाद भी जो इसकी जो थिकनेस है वो ज्यादा थिक ना हो। तो चलिए एक कप गर्म पानी मिला लेते हैं। आपको जैसा पतला और पतला चाहिए तो और पानी मिला लीजिए। साथ ही में मिला लेंगे फ्रेश कटा हुआ धनिया, इसे भी डाल के अच्छे तरीके से मिला लेंगे। ये देखिए दोस्तों हम लोग की खिचड़ी की थिकनेस देख सकते हैं, इसका कलर देख सकते हैं, खिले खिले से चावल है, वेजिटेबल्स भी अच्छी तरीके से दिख रहे हैं, बहुत ही अच्छी तरीके से कुक हो चुका है। कोतमीर को मिलाने के बाद दोस्तों अब एक तड़का तैयार करेंगे। इसके लिए हमने करछी में एक टेबल स्पून घी ले लिया है, साथ ही में हमने जीरा डाल लिया है हाफ टेबल स्पून, दो साबुत लाल मिर्च है इसे भी डाल लेंगे इसमें। जीरा जब तड़क जाए तब तो देखिए मिर्ची को डालने के बाद गैस को ऑफ कर दीजिएगा। साथ ही में डालेंगे एक चौथाई लाल मिर्च पाउडर, ये बिल्कुल भी ऑप्शनल है, आपकी इच्छा है तो डालिए नहीं तो स्किप कर दीजिए। इसे मिला लेते हैं और चलिए इसे अपने खिचड़ी पे तड़का लगा देते हैं। तो ये देखिए दोस्तों हमने खिचड़ी पे अपना तड़का लगा दिया है। अब इसे मिला लेंगे।
अब देख सकते हैं दोस्तों इसका टेक्सचर, कलर कितना अच्छा हुआ है। चावल के जो दाने हैं खिले खिले से है। तो चलिए अब तड़के को मिला के फिर से इसे सर्व कर लेते हैं सर्विंग प्लेट में। ये गर्म है, ठंडी के मौसम में जानते हैं दोस्तों भाप जो है बहुत <laughs> दिखता है, तो गर्म है लेकिन बहुत ही ज्यादा लजीज है। तो चलिए इसे गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों चावल के एक एक दाने जो है इसके खिले खिले हैं, अलग से हैं। साथ ही मैं इसको रेस्टोरेंट स्टाइल, ढाबा स्टाइल लुक देने के लिए ऊपर से फिर से जिस तरह हमने तड़का उस समय लगाया था बिल्कुल सेम तड़का बना के हम लोग इस पे सर्व कर लेंगे। ये देख सकते हैं दोस्तों हमने सर्व कर लिया, एकदम लग रहा है ना ढाबा स्टाइल, रेस्टोरेंट स्टाइल खिचड़ी। इसे अगर आपने घर पे बना के खा लिया तो गारंटी कि आप रेस्टोरेंट में ढाबा में पैसे दे के खिचड़ी खाना छोड़ देंगे। बहुत ही आसानी से बनके तैयार होता है दोस्तों। एक बार घर पे जरूर बनाइएगा और कैसी लगी मेरी recipe कमेंट करके जरूर बताइएगा बताइएगा। और अच्छी लगी होगी वीडियो तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले, बेल आइकन बटन जरूर दबाइए। दोस्तों आपके सपोर्ट की बहुत जरूरत है, प्लीज सपोर्ट करें।